दोस्तों अगर आप भी यहाँ पे इंस्टाग्राम की आईडी को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आपकी किसी भी इंस्टाग्राम आईडी को केवल आप एक क्लिक से कैसे आप परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक वॉच कीजिएगा। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन पर देखते हैं तो यहाँ पर डिलीट करने का कोई भी ऑप्शन आपको शो नहीं होगा। या आप सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में भी यहाँ पे शो नहीं होगा। इसलिए दोस्तों अगर आप अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल पे आ जाना है। गूगल पे आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम लॉगिंग। सर्च करेंगे, सबसे टॉप की जो वेबसाइट आएगी लॉगिंग इंस्टाग्राम, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हैं इस टाइप से इंटरफेस आपको मिल जाएगा। अगर आपने पहले से आपकी आईडी यहाँ पे वेब ब्राउजर पर लॉगिंग होगी तो वो यहाँ पे आपकी शो हो जाएगी। अगर नहीं होगी तो दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस आएगा। आपको स्विच अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अपना दोस्तों यहाँ पे यूजर नेम दीजिएगा, फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी, आप इनमें से कोई भी एक चीज़ यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना होगा, then login का ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों जैसे आप आईडी को लॉगिन करते हैं इस टाइप से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सेव इन्फो और यहाँ पे नाउ और not now. तो आपको not now का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, यानी आपको कोई भी अपनी प्रोफाइल का पासवर्ड वगैरह यहाँ पे सेव नहीं करना है, ठीक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है अपने अकाउंट वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप नीचे जाइएगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको सिंपल सा यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको एडिट प्रोफाइल। एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हो यहाँ पे सबसे नीचे आपको चले जाना है। नीचे आप जाते हो तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा परमानेंटली डीएक्टिवेट my account. तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हो कुछ इस टाइप से इंटरफेस ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है देखो टेम्परेली डीएक्टिवेट your account, ठीक, और टेम्परेली और यहाँ पे परमानेंटली दोनों तरीके से होंगे, ठीक। तो यहाँ पे आपको करने क्या हुआ, why are the deactivate your account, अपने अकाउंट को आप क्यों डिलीट करना चाहते हो। मैं क्रिएटेड आ सेकंड अकाउंट को ऑप्शन यहाँ पे चॉइस कर लेता हूँ। नीचे जाता हूँ। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको to continue please re enter your password, यहाँ पे पासवर्ड करने का ऑप्शन आएगा। दोस्तों आपको पासवर्ड देना होगा, तो यहाँ पे आप पासवर्ड दे दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों पासवर्ड देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा टेम्परेली डीएक्टिवेट अकाउंट, ठीक। पासवर्ड देने के बाद टेम्परेली डीएक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन होंगे, एक तो होगा परमानेंटली और एक होगा टेम्परेली। तो आपको परमानेंटली वाले ऑप्शन पे क्लिक करके डिलीट my account का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप डिलीट my account का ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपका अकाउंट परमानेंटली के लिए आपका अकाउंट दोस्तों डीएक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों उस यूजर नेम से आप अपनी ईमेल आईडी यानी अपने अकाउंट को बाद में कभी भी दोस्तों यहाँ पे ओपन नहीं कर पाएंगे या लॉगिन नहीं कर पाएंगे। आपका अकाउंट पूरे इंस्टाग्राम से डिलीट हो जाएगा, किसी को भी शो नहीं होगा। ठीक, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने इंस्टाग्राम की आईडी को डीएक्टिवेट कर सकते हो परमानेंटली और यहाँ पे टेम्परेरीली, दोनों तरीके से। मैं इस अकाउंट को यहाँ पे डीएक्टिवेट नहीं करना चाहता, केवल मैंने आपको ये प्रोसेस बताई है। तो I hope आप पूरी इन्फॉर्मेशन समझ पाए होंगे। अगर आपको किसी भी इंस्टाग्राम आईडी को डिलीट करना है तो इसी तरीके से आप इंस्टाग्राम आईडी को डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर देना। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।